Face scrub कैसे करते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज हम आपको सिखाने वाले हैं कि स्क्रब कैसे करते हैं। सबसे पहले अपने क्लाइंट के फेस पे आपने फेस वॉश कर लेना है, जो कि आप अच्छे से कर लें ताकि जो डस्टिंग वगैरह हो वो निकल जाए। फेस वॉश करने के बाद आप उसे क्लीन कर दें और उसके बाद आप face scrub लें, जिस प्रकार आप वीडियो में देख रहे हो। स्क्रब लेने के बाद आप उसको फेस पे चारों तरफ अच्छे से लगा दें ताकि जो हमारे ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स होते हैं, पिंपल वगैरह होते हैं, वो रिमूव हो सके। आप जब यह स्क्रब करते समय आप अपने फिंगर होती हैं उनसे यह स्क्रब करें और अपना हाथ बिल्कुल हल्के हाथों से आप यह स्क्रब करें। टाइट हाथ से आप यह स्क्रब ना करें। कोई भी कंपनी का स्क्रब हो वो आपको बिल्कुल हल्के हाथ से करना है, जिस प्रकार आप वीडियो में देख रहे हो। हमारा कोई भी पार्ट छूटना नहीं चाहिए, इससे हमारी स्किन में भी जो निखार आता है। और आप इसमें जो सबसे मेन पॉइंट होते हैं वो हमारे फिंगरों के ही होते हैं। आप अच्छे से मसाज करें ताकि जो हमारे फेस की स्किन हो वो अच्छे से ग्लो करे। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पे 200 प्लस से ज़्यादा वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं। आप उन वीडियो पे भी जाएं और कुछ न कुछ नया सीख लें। स्क्रब करते समय आप मसाज ही सबसे मेन पॉइंट होता है, जिसमें मैंने कंप्लीट स्टेप आप अपनी फिंगरों के साथ अच्छे से मसाज करें। हमारे पास एक कमेंट आया था कि सर हम जब फेस स्क्रब करते हैं हमारा रिजल्ट अच्छा नहीं आता। आप अच्छे से मसाज करें तभी आपका अच्छा से रिजल्ट आएगा। स्क्रब करने के बाद आप स्टीम गन भी दे सकते हो, जो आप वीडियो में देख रहे हो। अगर आपके पास यह स्टीम गन नहीं है तब भी आप face scrub कर लें और स्पंज के साथ आप उसको क्लीन कर दें। क्लाइंट के फेस पर पिंपल वगैरह है, आप स्क्रब करने के बाद वो भी आप निकाल सकते हो। इसको सरल भाषा में कील भी बोलते हैं। स्पंज क्लीन करते समय भी आप बिल्कुल हल्के हाथ से क्लीन करें ताकि हमने जो स्टीम दी हुई है उसका कोई स्किन पे प्रभाव ना पड़े।
अगर आपके पास स्पंज नहीं है आप कॉटन से भी क्लीन कर सकते हो।
आप क्लीन कर दें ताकि अच्छे से बियर्ड में से स्क्रब निकाल दें। यह जो आप यह रिजल्ट देख रहे हो, यह हमने स्टीम गन और face scrub किया हुआ है।
आपको यह रिजल्ट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपका कोई भी सवाल हो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।